नमस्कार दोसों आप श्रभी का बहुत बहुत श्रागते दोसों आपको बता दें कि 12 अक्टूबर के शुबह 9 बुजे शे जिया दोसों ये श्रमाशे आपके जुनकाल में शंकट मोचन हनुमाजी के श्रबाशी चार बड़े महत्पूर बदलाव होने वाले हैं जिया दोसों महावली हनुमाजी के सिर्बाशी आपके जुनकाल में ये चार बड़े चमतकार आपको खुश कर देने वाले होंगे जिया दोसों आपको बता दें कि यहशु में मंगलवार का दिन होगा अर्थाद महावली हनुमाजी का दिन होगा जिया दोसों और जोती शास प्रफ्र में यह श्मि हनुमान जी अपने भक्तों की जुनकाल में बड़े चुमतकार आवश्य करते हैं जिन से उनका मन और गर्परवार हमेशा शुक्मे जीवन जीने के लिए आगे घर्शा रहते हैं जिन दोसों और यह श्मि महावली हनुमान जी के शुक्त बाशी आपके जुनकाल में यह बड़ी चुमतकार आपको धन्य कर देंगे जिन दोसों गरों के भी एश्मि में बहुती दुरलब और शुक्त बर रहे हैं कि दोसों जहां मंगलवार का दिन है शाती शात महावली हनुमान जी के शुक्त बाश्य आपके जुनकाल पर होना आपके दिन को चार शांद ला देंगे जिन दोसों आपको गदा दें कि शामि और गरों की स्थिति बहुती महत्पूर रहने वाली महावली हनुमान जी के शुक्त बाश्य दोसों अब आपका दायत होता है कि इन शभी शमियों का शही तरीके शे शावधानी पुरवक इस्तिमाल में लाएं इसी दोस्तों आपसे बस उनोद यह है कि वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरूर से लेकर अंतर तक जरूर देखें क्योंको दोसों इन में आप शभी महत्पूर जारेकर को जानेंगी कि यश्व में आपको किन किन चित्रों को लेकर शावधा नेने होंगी कौन स शमतकार होंगे तो दोस्तों अंतर तक दिखिएगा उससे पहले दोस्तों जोई भक्त वीडियो को लाइक करके कमेट बॉक्ष में सच्चे मन से जय हनुमान लिखेगा गुरू जी का और महावली हरुमान जी का सीदा अश्रबात प्राप करेगा तो हमें तुरौन जरूर और यदि आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश करके और पर्श लेक्ट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों यह उम्मीद और आशाओं के शाथ दिन की शुरूआत होगी दोस्त किसी विविवित प्रश्तिती का शामना करने में इसमय आप सक्चम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आविजन शमंदी ओजना भी बन शकती है दोस्तों आपके अंदर भरपूर अत्मेश्वास यह समय रहेगा इसको प्रान दोस्तों यह उम्मिकर आपकी शावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों दोस्तों के मामले में अधिक हस्पिक्ष करने से बचें यह शमय किसी परकार का बाद विवाद या फिर लाड़ाई जगड़ा होने के अशार भी बन रहे हैं दोस्तों मामले को गुस्ते के बजाए शांतिपूर्ण तरीके से सुल जाने का प्रियाज करें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रान दोस्तों यह शमय आपके लिए शमय होगी आपको बता दे कि दोस्तों किसी महतपूर्ण विश्य में आपको फिर शु चुले से शुरुआत करनी होगी अपने गलतियों का आउलोकन करें दोस्तों आपके अंदर बढ़ते वे रिचल को खत्म करने की कोशिद आपकी यश्मे सफल रहेंगी इसको प्राहत दोस्तों दुसरे के दोवारा मिल रही आलोचना को नजर अंदाज करना आपको यश्मे सि किसी नई दिकी शमंदी की मदद करने शत्धा उनकी शमस्याओं का शमधान करने में अधितार शमे भी वहतित हो जाएगा दोस्तों शमाजिक प्रतिष्टा में भी यश्मे आपका जो है इजाफा होगा किसी समारों आधी में जाने का आपका आउश्र भी मिल सामता है इसक होगा विद्यार्थियों की पढ़ाई में किशी परकार का वैवेधान उत्पन हो शकता है तो दोस्तों विद्यार्थिगर्ण इनको लेकर शावदन है इसको प्राण दोस्तों में आ रही इस्तिर्था आपको शकार्त्मक बना रही है दोस्तों मिली वी इस्तिर्था को कायम रखने की कोशिज आपको यश्मी करनी चाहिए पिसे समधित तकलिफ कम होने की वज़ेशी जीवन के प्रती आपका नजरिया भी यश्मी बदल रहा है दोस्तों आपको बता दें कि यश्मी अधिक से अधिक सकार्त्मक रहकर वर्तमार की बातों का अनंद लें ये आपके लिए यश्मी बहतर होंगे इसको प्राद दोस्तो याश्मे आपको बता दें कि शमे आप अपने आपको बहुत अधिक उर्जवान मैसुद करेंगे किसी भी प्रिस्तिती में अपनी शमस्याओं का हल रुड़ने में भी आप सक्षम रहेंगे दोस्तो याँ वग को अपने फैली इनकम मिलने से बहुत ही अधिक खुशी की प्राप्ति होंगी दोस्तो याश्मे बड़े बुज़रों का शिरुवात वाफिर पारेवरिक वतारण को याश्मे और अधिक शुख में बनाकर रखेगा तो दोस्टों यशमे आप क्या करें बड़े बज़रों का जो है प्यार शिर्वात और स्नेह पाने के लिए उनकी यशमे शिवाश वारत में ध्यान जरूर दें ये आपके लिए यश्मे बैतर होंगे इसको प्रांत दोस्तों यश्मे प्रांतु दूसरों के मामलों में ज़्यादा दखल अंदाजी ना करें इसे दोस्तों आपके ही मान शमान में कुछ आच आ सकती है दोस्तों ये जो शमय हैं कि आपके लिए अभी पैत्रिक शम्मत्ती स पा रहे हैं जिसकी वज़ाशी दोई याश में खूद के प्रति नराजगी भी बढ़ेगी और दूसरों के प्रति देखकर उनके मन में जलन भी पैदा हो शकती है दोस्तों दूसरे के प्रति बढ़ रही नकारता को कम करने की आप कोशेश करें यह आपके लिए याश में बै आति गतियों में है उनकी वैस्तायश में बने रहेगी इसको प्रांद दोस्तों यह में अपने जीवन से बौज मस्ती को कम करके आप अधिक वक्त अपने काम को पूरा करने के लिए लगा शकते हैं दोस्तों काम में मिल रहा यह आपका आत्मिश्वास बढ़ा रहा है जिस ब्रांद दोस्तों यह में आपकी केरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में वह शाय के परतिश्वास परदा का अशर आपके काम पर भी पढ़ेगा यह में कुछ लोग आपके लिए रुकावट उत्पन भी कर सकते हैं प्रतु दोस्तों किसी राइनेती को अपिर दोस्तों करना पड़ सकता है dif 120 ऐसमें आपको बता दया कि आपके केरेर के वह शाय के लिए जोसमें होंगे दोस्तों कारेशित में कुछ उताथ शndhau भी हैंगे इस को किशी अलब व्यंक्ती कि शला हुवा फिर योगदान यूग आपके लिए आवश्व होगा क्योंकि नियुक्त आपके दोस्तों आपको बता दे कि अपके रुखते वे काम किसी पूरे बी हो जाएंगे प्रक्रण यश्में बिद्यों की गतिविद्यों को ना ना करें बैतर होगा कि बाहरी व्यक्ति का प्रफिक्स जो है अपने कारेस्टल पर ना होने दें यह आपके वहिशाय के लिए समय बहतर होने वाले हैं इसको प्राव दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस बढ़ाने से जुड़ी जो भी आपने उजनाई बनाई है उन्हें वली भूत करने का उचुत समय आ गया है दोस्तों य चारीचरš में लिया गया कोई भी प्रफिशला आपके लिए उचित सावित हो सकता है लेकिन दोस्तों य लॉटरी या पिर स्रेस जिसके कामों में प्रषा ना लगाए य आपके वहिशाय के लिए बहतर होंगे इसको प्राहत दोस्तों यश्मिए आपकी लव लाइब को लगर बात करें तो दोस्तों यश्मिए पत्री पत्री के शमन्द मदूर रहेंगे यूआ वर्ग प्रेम परशंगों में पढ़कर अपने अध्यान वापिर केरियर के साथ कोई भी समझोता ना करें यह आपके लव लाइब के लिए बैतर होंगे इसको प्राहत दोस्तों यश्मिए आपके लव लाइब के लिए शमिए होंगे दोस्तों जिवन साती के शलाह आपके लिए यश्मे भागयोदे दायक रहेगी दोस्तों किसे पीरे वेक्ति से मुलाकात आपको तराव मुक्त यश्मे घरने वाला है इसको प्राहत दोस्तों यश्मे आपके पारिवरिक जिवन के लिए यश्मे होंगे आपके लव लाइफ के लिए जो समय होंगे दोस्तों पती पत्नी के शमन देश में मदूर रहेंगे प्रेम परशंगों को परवार जनों की विवाश वमन्दी सुकृति मिलने से भी समय उतम होंगे इसको प्राण दोस्तों येश में अगर आपकी स्वास देने शेहत को लेकर बात करें तो दोस्तों येश में आपके स्वास के लिए जो समय होंगे आप अपने स्वास की सुरुक्चा के लिए पूरी तरह येश में गंबिर रहने वाले हैं जिनके वज़े से आपका येश में श्वास्त भी उत्तम बना रहेगा इसको प्रान दोस्तों येश में आपके श्वास्त करीज़ों समयोंगे आपके हेल्थ करीज़ों समयोंगे तो उस्तों खान पान के प्रति लप्रवाही ना रखे दूसरी खान पान के वज़े आपको प जांच यहसमें अवश्कराएं यह आपके श्वास्त के लिए बैतर होंगे इसको प्रांतों से यह में गिर रहे या फिर वहां दोवारा कोई चोट लगने की स्थिती भी बन रही है शावधानी परते तदा वहां का उप्योग नहीं करें तो आपके यह में उच्छेत हैंगे झालती बront सावचेत हैंगे जर्णियू सहँ परते से घरते हैं क्वादा सर्ज में ओोरी खालती विह प्यादेनी परते वाड़ हैंगे गिर आवशे हैंगे पल्योत अवर्श के लिए हैंगे रहेक शिकीक समती हैंगे जर होती हैंगे6ूल का जरыл्स जर छबच हैुके पमे